स्लाम अलेकुम नाश्रीन आप देख रहे हैं प्रोग्राम हेल्थ विटी एन एन मैं हूँ आपकी मेजबान सुनेरा नाश्रीन आज हम रेडियोलोजी के हवाले से बात करने वाले हैं जैसे कि प्रीवियसली हमने कुछ इसकी बेसिक टम्स के ओपर एक प्रोग्राम किया था तो उसी तरीके से आज हम इसकी कुछ करने वाले हैं तो रॉक सब आप बताएगा बेसिकली ये डिपार्टमेंट कब स्टार्ट हुआ था कहां से इस इस डिपार्टमेंट की जरूरत महसूस होई कि इसको स्टार्ट करना चाहिए बेसिकली तो ये रेडियोलोजी का लफ़ जह है रेडियेशन से निकला और रेडियेशन की वजह से उनकी बाद में डेथ भी शी दा ओनली लेडी जिन्हें दो दफ़ा जिन्दी में नोबल प्राइज मिला है और ये उनकी स्टार्ट था रेडियेशन का इसके बाद तकरीबर एक सो पचीस साल की कहानी है 125 यर्स जाएंगे 1895 में जो विलहलम कॉर्णर रोंजन थे जर्मन साइंटिस्ट तो उन्होंने वो कैथर्डरे ट्यूब पे काम करे थे तो वहां से एक्सीडेंटली जो है ये एक्सरे जो है वो डिसकावर होई फर्स टाइम और उसके बाद इसकी बड़ी तवील हिस्ट्री है क्योंकि ये एक खतनाक रिडियेशन्स हैं दिवारों से भी पेनिटेट कर जाते हैं तो इसके लिए स्पेशली हमें लेड लगाना पड़ता है ये मूटी दिवारक नहीं पड़ती जहां पर हम काम करते हैं तो जी वीरों कि अटे को यूस किया गयाँ आप सोच सकते हैं का उप यूस किया गया भी शूड़ फे कर दो में यूट्व के शूर में के स्टोर के लंड़ स्वाइब ने एक्स्रे की चोटी मेशेने रखी तुं और इस के अंदर आपको यूता पहन के अपना पाञूं उसकी अं तो यह जो प्रैक्टिस रही कुछ हरसा पिर जब इसके हैजर्ट सामने आए तो उसके बाद यह प्रैक्टिस खत्म कर दी एवन यह के रेडियालोजी वे रेडियेशन से जो घड़ियां इस्तेमाल होती थी पहले आपने शायद ना देखिए हमने देखी ही है रेडियम वाच मेडिकल के शौबे मेडिकल की फिल्ब में इमपॉर्टन्स क्या है इस वक्त जो मेडिकल प्रैक्टिस चाह रही है तो हास्पिटल के अंदर जो भी लोग आते हैं ट्रीटमेंट के लिए तो उन में से 70 परसंट लोग रेडियालोजी डिपार्टमेंट से गुजरे बगहर नहीं जा सकते हैं बाद के लिए अनुफिट ऑन अधर यह एक्सरे के लिए अटरावन, चीटी स्कैन, अमर आई और बहुत सी इसमें चीजें हैं यह चीजें बेसिक चीजें हैं जिनका सब लोगों को पता है और यह प्रीविए स्प्रोग्रम में अब डिसकस ही कर चुके ह यह दोनों टाम सेम है या फिर इसमें को डिफरेंस लिया है ची रेडियोलोजी बेसिकली जिसमें हम डील कर रहे हैं इस डायगनॉस्टिक रेडियोलोजी यानि के हमारा काम तश्वीश से मतलका है और जो रेडियो थरापी है वो इनी रेस को अस्तामाल करके जब ट्रीटमेंट की जाती है तो उसको रेडियो थरापी कहते हैं मुफ्टली इसमें की स्हुत राइशं यूजिदी जी डिफिनिटली एक बहुत ही वास्ट फिल्ड है इसमें शायद आपने कभी देखा हो एक्स-रे जिसके अंदे सफैद रंग की आपको लाइने नदर आ रही है मेडिसन पिलाके कंट्रास्ट पिलाके तो उनके एक्स-रे किये जाते हैं मुख्तलिफ चीजों को अब मिसाल के तो पर जी आई ट्रेक जो है जो हमारे मुझ से शुरू होके खुराक की नाली है मेड़ा है उसके बाद आनते हैं यह मुख्तलिफ टेस्ट हैं कि वे बेरियम मील लेके बेरियम स्वालो के जरीए तो अगर खुराक की नाली में कहीं पर किसी वज़ा से तंगी है वो इन्फ चीज़ों से मदद मिलती है और यह टेस्ट अब बहुत ज्यादा नहीं हो रहे क्योंकि जो जदीद मोडेलिटीज है सिटी स्कैन वगरा मरे मुख्ली उन्होंने इनको रिप्लेस कर दिये लेकिन इनकी इंपॉर्टन्स फिर भी अभी भी काफी जहों पे है तो इसके तो मत इसके साइड इटेक्स भी है तो जी डेफिनिटली तो आपको इस चीज़ को हमें थोड़ा से रिप्लेस करवाना चाहिए किसी और चीज़ के साथ यह कभी तब कोई और साथ नहीं निकला इनुवेशन है इसमें नई से नई चीज़ें आ रही है कुछ चीज़ें जहां पर स्पेसिफिकली यह चीज़ें ज्यादा हेलफूल होती है लेकिन अब जिस तरह आपने पूछा है कि जिस तरह कॉलोनोसकोपी होती है यह उसके अंदर वीजूली देखते हैं कैमरे के जरीए और इसके आंत वगारा के माइने के लिए जो है इसकी स्टडीज होती हैं कंट्र इस तरह सीटी लिया जाता है जिसमें सारी आंतें वगरा हर चीज़ आती है तो उसको एक साफ़वेर के जरीए चेंज करके उसके जो पिक्चर्ज हैं वो वर्चूली जिस तरह वर्चूल ट्रैबलिंग आप करते हैं टरनल में जा रहे हैं इस तरह आप आंत को देख रहे ह है कोई पॉलिप है कोई ग्रोथ है कोई चीज़ है तो वह चीज़ें देखी जा सकते हैं अच्छा तो रॉक्सर यह बताईगा कि ओपरेशन के दिरमान भी रेडियालोजी का कोई रोल होता है जी डेफिनेटली बहुत ज्यादा रोल है इसमें दो किसम की चीज़ें कुछ क हम पेशन्ट है तो उसके अंदर हम अल्टरा साउंड के जो प्रोब है उसके जरीए इंट्रा अब्डामिनल अल्टरा साउंड कर सकते हैं उसके इलावा जो आर्थों के प्रोसीज़ें हैं हडियों की जो करते हैं तो वह सी आर्म होता है किसम का एक सरे होता है जिसमें अब लाइफ भी देख सकते हैं उसके अंदर फिल्म भी देख सकते हैं तो उसके जरीए इसको हड़ियां अलाइन होई हैं अप्रेशन के दौरान या नहीं हुई वो सारी चीज़ें उसमें देखी जाती है असर तो जिससे भी आपने बता है कि मदब पेशिंट ओपन हो तो उसके अशुममिटा जोफियज्प गुटि दो नहीं होता ़्येम और थेज़े कोई उसको भी एुछ आप करते हैं उसके लिटे अःकिन क्वर्चनले लेचिन्हें तो वोम्हां बेसे हैं और चृपन पर ओगर्सी आप करते हैं और जब वो आप रिकॉशले ले लेते हैं तो कि साउंड वेव्स हैं इनका तो डेंजर नहीं है तो रेडियेशन तो नहीं होती लेकिन जो सेपसिस एंटिसेपसिस के जो आपरेशन के दुरान पूर इसके जो प्रोटोकोज होते हैं उनको हमें इन अकाउंट लेना पड़ता है जहां आने वाली यादों का समाबस्ता हो जहां कुशादा मनसिलों का रस्ता हो और आपके इन्ही रास्तों की मनसिल है सफारी सिटी हाउसिंग स्कीम टी ए ग्रूप अफ कमपनीज के माहर आर्किटेक्ट और चाइनीज इंजिनियर्स की जेरेनिक्रानी जदी तरीन इंटरनाशनल स्टैंडर की कंस्ट्रक्शन इंजाम, स्टेनलेस स्टील पोल्स, प्लेई ग्राउंड, प्लेई लैंड, पार्क्स, ग्रीन बेल्ट, ट्रफिक साइन, एंट्री रोड साइन, कैट आई, इंटिरियर स्टोन, कर्प स्टोन, सिक्यूरिटी कैमरे 24 घंटे और लोकेशन सेक्यूरिटी टीम की मौचूद की बनाए, आपके लिए एक महफूस और पुर्सकून जिंदगी को यकीनी, तरक्याती काम की जलक देखें, फिर बच्चों के मुस्तक्बिल का फैसला करें 25 फीसद एडवांस और बकाया अदाइगी, 24 माह की आसान महाना एक साथ में सफारी सिटी हाउसिंग स्कीम, मुलहका सिटी स्कूल, कैनाल व्यू रोड, उकाडा, डिजाइन और डवलप बाई, टी-ई ग्रूप आफ कमपनीज जी नासे, वालकम बैक, जैसे के ब्रेक से पहले हम दॉक्टर साब से गुफ्तु को कह रहे थे, रिलेटि टू रिडियालोजी, और किस तरीके से ये उप्रेट के दिम्यान इस्तमाल की जा सकती है, तो वहीं से हम लोग कंटीनियू लेते हैं, तो जी डॉक्स साब, आप से मैं यहां पूछने लगी थी, इस हवाले से, कि बैसी के लिए जो एक्स्ट्रे है, या अल्टर साउंड है, इस तरफ तश्कीस के लिए यूज होता है, कि इनका कोई, ये किसी इलाज में भी इस्तमाल हो रहा हुता है, जी बहुत अच्छा सोब की आपने, बैसी के लिए य अल्टर साउंड तरफ यूज होती है, और उसके लावे ये है कि ये जो अल्टर साउंड बहुत से प्रोसीजर्ज हैं बेसिकली, जिनको रिप्लेस कर दिया, रेडियोलाजिकल प्रोसीजर्ज हैं, मिसाल के तोर पे जो इसका दिल के अब हम एंजियोग्राफिक करते हैं, तो पहले आपने सुनूगा हर ओल्ड जो बंदा होता है, चौटे पांचे बंदे का जो है वो कार्डिक बाईपास सर्जिर्य होती है, तो अब आपने बहुत कम सुनूगा कि किसी ने बाईपास करवाया है, तो बेसिकली ये रेडियोलोजी के प्रोसीजर्ज हैं, जिसमें इमेजिंग के अंडर देखते हुए काथिटर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्ट है ने उनके अंदर कोई केमिकल्स हम ऐसा डालते हैं इसे वो वैसल बंद हो जाती है नतीजा क्या निकलता है कि जो वैसल के बंद हो जाती है तो उसकी ट्यूमर की बलड स्प्लाई खतम हो जाती है उसे खुराक मिलना बंद हो जाती है बढ़ना बंद कर देता है और अल्टिम की प्रोसिजर कोईलिंग की जाती है बाद दफ़ा यह होता है कि जो खुन की नाली है उसके साथ एक बबल नुमा चीज कोई आउट ग्रोथ निकलाती है इसको एनुरिजम करते हैं तो एनुरिजम में वो क्या करते हैं वो एक पुटेंशल प्लेस होती जहां से उसको अंदर एक कोईल लाज कर देते हैं वाहर की तो वो स्पेस उसकी आकुपाई हो जाती है वो इस तरफ फिलिंग होके उसके इंदर ब्लॉड के साड़े में वो खत्म हो जाता है उसका फटने का चांस खत्म हो जाता है जी अशर तो रॉक सार जिससे भी ब्रेक्शित हैं हमार फिर तो आपना पाई है कि कुछ है से एक्स्ट्रिस भी जिए में उससे वहले कुछ दौाई आए जाती है लिंदिंग किया जाता है तो वो बिसकिकलिए क्यों किया जलता है और किस ने यह तरीका का रिज उस किया जा रहा है इसमें एक तो चीज हैं मिद्धी ओन्साल के त दिखाती हैं कुछ चीज़ें दोनों दिखाती हैं तो इसमें ये है कि एक प्रोसीजर होता है आई वी यू इंटरवीनस यूरोग्राफी जिसमें अगर गुर्दे मसाने की नाली में कहीं पर रुकावट है तो इंजेक्शन के जरीए दिया जाता है जब वो गुर्दा उसको खुन को जजब करता है तो वो गलो करने लग जाता है वाइट हो जाता है तो वो कंट्रास्ट उसके अंदर नजर आने लगता है एक्सरे में फिर वो कंट्रास्ट जहां जहां पर जाता है आपको पता चलता है यहां पर कंट्रास्ट आगे जाना बंद हो गया दाट मीन्स क तो पहले हम बात कर चुके हैं बहसले है बाद दफ़ाध कहते हैं पेशनन जहने प्सियातो हैं पेशनन्स करते हैं मेरे गले में गॉला बनाओं है हाला कि ह्धिये सिर्फ को कहते हैं globalust pallidus एक बिमारी है नफसीयाती मस्ला है वो बार दाफा खाते हैं पेशन्ट तो अंदर नहीं जाती है खुराक वापस आ जाती है तो इन चीजों को डायगनोस करने के लिए ये बड़ी अच्छी मोडेलिटी है इसके इलावा एक अल्टरसॉंड होता है अपना ट्रांस एसफेजियल अल्टरसॉंड यानि के खुराक की नाली के जिरिये अंदर एक प्रोब उपर हम फेरे होते हैं जिसी तरह का प्रोब होता है उंगली की तरह बरी जिस तरह आपकी जो एंडोस्कोप जाता है एंडोस्कोप जाता है एंडोस्कोप तो नाली के अंदर का इसा देख रहा है तो ये जो ट्रांसेसोफिजियल प्रॉब जो डालते हैं, तो नाली के अंदर अगर यह के लियूमन के अंदर नाली के दिवार के अंदर, अगर कहीं पे कोई कैंसर है, कोई चोटी मुड़ी चीज़, कोई ऐसी चीज़ है, तो उसको बड़ा अच्छा वो डिटक्ट कर लेता हैं, यहां पे मेरा खालब बहुत कम हैं पाकिस्तान में यह, मैंने नहीं देखा, लेकिन यह काम वेस्ट में हो रहे हैं, तो अभी में के चांसेस हैं, फीचर में यहां सब्सक्राइब हैं, यह बात करने का मकस्द भी यह है, हमारा के, जो हमारी यूथ है, क्योंकि हम आदी हैं यह, लेकिन यह 125 साल का सफर है, जिन्होंने मिनत किया आज उसका फल खा रहे हैं, तो डिफिनिटली हमें भी इस पारे में सोचना चाहिए, तो रोक्तर यहां अक्सर बायापसी का वर्ड हम सुनते हैं, रोक्तर रोक्तर बेसी के लिए बायापसी होती क्या है, क्यों की हो जाती है , या इसको करनी का प्रपस क्या होता है, कौन इसको परफॉर्म करता है, रोक्तर बायापसी क्या है तो उसमें वायोपसी होती क्या है? बिसिकली जब आप अल्टरसाउंड करते हैं, आपको कुछी चीज नजर आ गई, एक मास नजर आ रही है, मिसाल के तो पर अब हमें नहीं पता कि ये क्यूमर है, कैंसरस है, खतनाक है, या मामूली जीज़ है, सोज़श है, तो CT में उसके ज्यादा बेहतर हमें डीटेल मिलती है, एवन जो MRI है, उसमें इस से ज्यादा कुछ चीज़ों की डीटेल मिलती है, CT में बोन्स ज्यादा देख सकते हैं साथ हम, MRI में बोन्स के लिए इतनी सेंसिटिव नहीं है, लेकिन MRI लिगमेंट्स के लिए, डिस्क के लिए, इन चीज इस किसम का ट्यूमर हो सकता है, बिसाल के तौर पर दिमाग के अंदर है, मिन इंजियोमा एलट से, ठीक है, हम उसको देख के अंदादा करते हैं, लेकिन हमेशा जो गूल्ड स्टेंडर है इस के अंदर, वो ये है कि एक बायॉपसी या नहीं कि उसका टुकडा लिया जाए अंदर पे, आहम तोर पे नीडर्स होती है, मुक्तलिफ किसम की गन्स होती है, बायॉपसी गन्स होती है, उनके जरीए हम लेते हैं पीस, और वो पीस जो है, उसको हम पिजवाते हैं लिबार्टरी में, पथालोजिस के पास, पथालोजिस्ट माइक्रोस्कोप में उसको दे पर उसका मेटीरियल है, वो उसमें डिस्टरबेंस वगरत नहीं होई, तो ये गोल्ड सेंडर्ड है, जो हमें बता देता है कि ये कौन सा कैंसर है, ये उसके पिर हमें पता होता है, आप नहीं, अल्टरसाँन फ़र्स्ट है, इसलिए अवैलेबल स़स्ता है, अगर उसमें कु चाग या उसको फिर डिपेंड करता है कि उसको हमें CT पे ले जाना या MRI पे जिस किसम का टिशु आउस मताबब है लेकिन फाइनल डाइगनोसिज जो होता है यह इस किसम का टियूमर है वो बायोपसी पे होता है और इसमें होता है एक एक नीडल हम डालते हैं रेडियॉलोजि की वेवे ज़े वेज होगे गेह हवा से पार नहीं करते हैं तो नार्मल लंग्स को हम अल्डरसमें नहीं देख सकते हैं अलरुस अगर बयापसी कोई ेषट के हीर यह में करनी है यह लंग्स में से अपने टिशु लेना है तो हम CT गैडिद बयापसी करते हैं कि सीडी स्कैन पे लिटा के पेशन को जगा को प्रेसाइडली लुकेट करके फिर उसके अंदर वो नीडिल या गन डालते हैं और उससे टीशू का टुकडा निकालते हैं वो पर पेथालोजिस्ट उसकी रिपोर्ड लेते हैं अच्छे तो सर्च जैसे भी आब बता रहे हैं तो रेडियोलोजी बेसिकली और कितने शूबों के साथ लिंक्ड है और किस किस वे में हल्पुल है इस तरह है कि अब जो सर्जिरी वाले पेशन्ट हैं वो सर्जिन के पास जाएंगे जो ओब्स गाईनी की हैं उन्होंने सर्ज प्रोशिएंट हमारे पास आती है फिर किस तरह मैंने पहले बताया आपको कि जो इसके कार्डियक प्रोसिज़ हैं ऑंगियोग्राफिय और यो फ्लॉस्टी नियूरालोजी की इंटर्वेंशन प्रोसिज़्जर हैं इंटर्वेंशन यह के एक सुराख किया आपने उसके ज करते हैं बेसिकली ये इसमें यूज रिडियालोजी के जो एक्विप्पन्ट है पर उसी जड़ हो यहां पर भी शाट बेक का टाइम हो रहा है तो पिल्ट वापिस आते हुए मजीद कुफ्तु को गईते हैं रॉक साब से तब तक देखते रहे हैं देनल न्यूज जो करते हैं देनल न्यूज भी शाट आते हैं उन्यूजी के जो नहीं जो पिली खंविपन्स देखते हैं तो और स्थटम्स हैं रेक्षानिके तो क्रख़ग साब में करते हैं इसमीद के जो जो खंवित रहे हैं झाल झाल जी नाजिन वेलकम बैक जैसे कि ब्रेक से पहले हम डॉक्टर साब से सवाले से बात करें कि इस तरीके से दूसरे शोगों के साथ लेंगे वहां पे इस रेडियोलोजी की फिल्ड के अंदर कुछ और टंक्स हैं जिनके बारे में हम रॉक्ट साब से जानेंगे तो जी रॉक्ट साब यह नियुक्लियर स्कैन जैसे आपने प्रीविस दे बिताया था एक वर्ड यह बे जो उसको इमिट करती हैं रिज इमिट करती हैं तो वो चीजे हम पेशन को देते हैं उसके आरगन के मताबग लटसे कि अगर थाराइड का स्कैन करना है ठीक है यह गुर्दों का स्कैन करना है तो उसके अंदर मुख्तलिफ जो आईसोटोप सैंस के वो यूद होते हैं तो जब उसको इंजेक्ट करते हैं तो वो बंदा वो उस आरगन में जाके वो सैटल हो जाते हैं तो वो केशन चोड़ते हैं उसकत पेशन को अलएदा रखा जाता है दिल का भी होता है मुख्तलिफ स्किन डिग्राफिक करते हैं तो उसमें यह होता है कि उसको गैमा कैमरे के ज करता, चल जाताो जए, कि यह साथ हार्ट नोडोलंए, किंसरﷺ केंसर की डिटेक्शण। इसमें पाकसतान में मुखती जगों में, अटमिक अनर्जी , और्फट खिर्मात। नहीं की लाहौर में सीनम है, अनमोल है, गुजरावाला में जीनम है, खरस्तबाद में पीनम है, वो ये सारे टेस्ट वहाँ पर होते हैं, इसके साथ रेडियो तरापिक ये सोलतें भी बाद जगों पर मोज़ों होता है तो यहां पर एक और टाम अक्सर मजब पर सुनी है मैंने गैमनाइफ, तो गैमनाइफ की टाम बेसिकली क्या होती है, ये क्या चीज़ क्या है, गैमनाइफ एक ऐसी टेकनोलोजी है, डवांस टेकनोलोजी, कुछ अरता पहले जब मैं पढ़ ला था उसकत ये सिरफ में ता, बाद में लेटली, तकरीबं दस पंदरा साल पहले तक, इंडिया लोग जाते थे, गैमनाइफ सर्जरी के लिए, ये रेडियालोजी से लेटलेकर सा परोसीजर है, जिसमें दिमाग के ट्यूमर्स की और ट्यूमर्स की, बड़ी प्रिसाइज मैपिंग करके, और उ प्रिस्टिकेटेड, बहुत एडवांस एक्विप्मेंट है, बहुत कास्टली है, और इस वकत मैं अपने जो वियूर्स हैं, उनकी मालूमात के लिए बताना चाहूंगा कि किराची में एक जिना इंस्टिचूट है, वहाँ पे ये फ्री आफ कास्ट इस सर्विसिस वहाँ पे जाके फाइदा उठा सकते हैं इस चीज़ों का, अज़र तोस्ट सर्य इंटर्वेंशनल डर्डालजी क्या होती है, जी इंटर्वेंशन ये है कि कोई भी काम हम ऐसा करते हैं, अब मुस्टली हम नेडल्स के थरू के थरू जो काम पहले सर्जरी के जरीए किया ज में होता है, कार्डियक इंटर्वेंशन ये दिल में होता है, इसके इलावा गुर्दों के लिए होता है, PCN करते रहे हैं, हम बहुत ज़्यदा की हैं मैंने, तो वो गुर्दे के अंदर एक अगर आगे ब्लाकी जा जा जाती है किसी जगा पे, जिसके जासे गुर्दा फू के जरीए, या सीयाब के जरीए, वहां पे एक ट्यूब डाल के हम छोटी सी, और उसको बाइपास कर देते हैं, तो यूरीन उसमें आने लग जाएगा बैग में, और उसका गुर्दा सेफ हो जाएगा, इसी तरह एक प्रोसीजियर जो पहले आपने बात की थी मोडेलिटी है, जिसको कहते हैं PCNL, परक्यूटेनियस नेफरोलिथोटमी, तो उसमें यही होता है कि गुर्दे का प्रेशन पहले जो होता था, और यहां से लिएक यहां तक बहुत बड़ा प्रेशन होता है, अब इसमें हम यह करते हैं कि पीछे रेडियोलोजिस्ट और पीछे से एक नीडल से पंक्चिर करके उसी को सुरा को डायलेट करके इतना जगह बनाते हैं, गुर्दे के अंदर पहुंच के बार एक लिए तो क्लास्ट होता है, इस तरह यह सड़क तोड़ने वाली होती है हिल्टी, उस तरह की छोटी सी मिशीन होती है, जिसके जिए ग एक उंगली के बराबर उसका इसी एन, तो इतनी यह पेशन्ट की पेइन, मिजरी, उसको इतना कंट्रॉल किया गया है, इस तो मेडिकल लीगल की फील में, जैसे आप रेडियोलोजी की फील में जो आपकर तो जोड़ता है, इस खवाले से आप नाजरीन को को कोई पबलिक मेसिज है कि खुदारा, यो आप हमेशे यह सोचें कि गल्द काम से हमने बचना है, लोग परानी हडियां टूटी होती हैं एकसिडेंट में इदर उदर, किसी घरीब को फ्रेम करने के लिए, वो आ जाते हैं, एकसरे करवा के लड़ाई का वकुवा बना के, तो मैं आपको यह बताना चाहूँगा कि रेडियालोजिस्ट को पता चल जाता है, कि यह अभी तूटी है, पहले तूटी है, तो खुदारा अपने हम दुनिया कहां पे पहुँच की हम कहां पे खड़े हैं, तो हम लोगों को चाहिए कि अपनी एथिक्स को, शलाकियाद को ठीक करें, और इतना कुछ हो रहा है, इसमें जो लडाई जगड़े हैं, और अमरोज एक से एक नया केस देख रहे होते हैं, तो यह बड़ी अलार्मिंग सुरतेवाल है, हमें सीखना चाहिए, लोगों को कि इन चीजों से बचें, जी अज़से तो रॉक साथ वैसे एक जर्णर एक कुशन आप समया करना चाहरी है, जो सब्सक्राइब करना चाहरी है, तो आप इसका फ्यूचर कि लिहाद से लेखनें, किसका फ्यूचर किस तरीकिका है? महां, बहुत कुछ आ रहा है नहीं है, बहुत कुछ आ चुक है, लेकिन ये एक समंदर है, जिस तरह हाँ चलते जाएं, इसमें एक तो यह है कि आगे फ्यूचर में जो एक्सपेक्टिड है, आर्टिफिशल इंटेलिजिएंस जो है, जिस तरह दूसे शोबों में आरी है, रेडियालोजी में भी आ जाएगी, जन्य कि अब हम बैटते हैं तो हम CT scan का एक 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 इमज़ देखके, उस की हम रिपूर्टिंग करते हैं, कि यह हो सकता है, यह हो सकता है, यह हो सकता है, तो आर्टिफिशल इंटेलिजिएस में वो सारी चीज़ें उन्हें ने नें कमप जो यह बो दे देगा दूसरी एक बड़ी जी उसी एक बड़ी जब दस चीज है जो यह मैंने पहले आपको द्वाई पिला के यह बताएं प्रोसीजर उसमें सिंप्ली एक कैपसुल दिया जाएगा पानी के साथ पी लेंगे अब उचोबिस केंटे हमारे अंदर जो हम खाते ह करेंगे और आपका अंदर का पूरा डाय बायो डेटा आपकी खुराकी नाली कैसे है अपका मेदा कैसे है उसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है चोटी यह बड़ी आथ तो उसमें जो कुछ है वो फिलम बना कि आगे आगे आपके सामने आगे टे एनन पे चला दी जाएग जी डिफिनिटली बहुत इंपॉर्टन स्वाल है आपने बड़ी जबर्दस बात किये हमारे आम तो पर लोग क्या कहते हैं हमारे पास आते हैं पेशिंट कहते हैं जी टेस्ट की कराने जी डाक साब कोई बिमारी पता लग जाएगे की करांगे सी हां मारते जा नहीं है तो जी मरना तो है जब वक्ता है का मरना है मरने से पहले जिंदगी को मौत क्यों मनाते हैं एक बंदे को कुछ भी नहीं है लिटली कुछ नहीं है वो अपने दिमाग में कोई बिमारी पाल के बैठा है वो सोच रहा है मेरे दिल में तकलीफ है यहां पे तकलीफ है वहां पे तक ईसका ईलाज हो जाता है, Allah ने फर्माया है, कि जो बैमारी आाई है. ऐसका आलाज बी नाजल किया है. और अब जो एडवांसमेंट जितनी मैं यह बाती बात में डिसकस की है, जितनी मोडिलिटीज आचुकी है, बहुत सी बैमारें का इलाज हो जाता है. इनिशियल जितना जल्दी टेस्ट कर वा लेंगे पकड़ी जाएगी बिमारी और वह उसका इलाज मुम्किन है बिलकुल आपके अपके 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 नहीं तो बहुत इंपोमेटिव तेशनर आपके साथ जी नाशिन हम यहां पर अपना प्रोग्रम आज का खतम करते हैं फिर मुलाकाथ होगी एक नए महमान के साथ एक नए उन्मान के साथ तब तक देखते रही है एए टेनन नूज तरई साल ठीक है अच्छा अच्छा क aika सूम बीबी बोसरी खवातीन जो हैए वो काम करवार करना चाथी हैं लेकिन उनको समझ नहीं आ रहे हैं तो यह कारवार कितने से शुरू किया जा सकते हैं इसे कितने लग जाते हैं क्वेश्जाना और कोई 2.5 लाग रुपए किया लाग जाना है आपने 2.5 लाग रुपए किसी से करजा लेकर ये काम शुरू किया था या किसी से उधारे लेकर शुरू किये थे या अपनी जमा पुझी लगाई थे नहीं नहीं मेरे ये मेरी मेशीन नहीं है बढ़ते हैं लोगा गपार आपकरांद मेरे पैड़ने में हमक्ड करणी वढ़ता है। कल्सूम बीबी बहुत सरे लोग आपको देख रहे हैं मुखयर हजरात जो अमीर तमीर लोग हैं हकुमत पाकिस्तान के नमाइंदे भी उनसे कोई इलतजा कोई रिक्वेस्ट करना चाहेंगे उत्तरो मैं यह कहीं निया मेरा गार बन जाए मेरा को गार नहीं है करो जाए लगा आपको इस वक्ता है कि लाखो लोग आपको सोशल मीडिया के प्लैटफार्म से ना सिर्फ पाकिसान में हिंदुस्तान में बलके पूरी दुनिया में देख चुके हैं वेख देख देखनो मैं खुश्चा कोई बुराई नहीं मैं यह तू मेरा प्रोग्राम देन दी पहिंगा मेरे पास होंते मैं खुश्राम ओवी खुश्राम ओवी खुश्च होंते